स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PROVEKAR पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता होगा, आज के अखबार में जो न्यूज़पेपर है उसमें खबर आई थी, आप सभी लोग जानते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप सभी लोग देख लीजिए। देखो आपको बताएं, एक भर्ती बहुत दिनों से चर्चा में है, जो लेखपाल की भर्ती है बहुत दिनों से चर्चा में है। पहले तो आज योगी जी के द्वारा जो कल कही गई बात है वो भी देख लीजिए। प्रदेश में राजस्व विभाग के ग्यारह हज़ार से अधिक रिक्त पदों पर होगी भर्ती, जिसमें आपके सात हज़ार पद जो होंगे वो लेखपाल के होंगे। कितने पद होंगे? सात हज़ार जो पद होंगे वो लेखपाल के होंगे, ठीक है। इसके साथ साथ एक हज़ार जो होंगे वो राजस्व निरीक्षक के होंगे, कानून गो के बारह सौ, नायब तहसीलदार के तीन सौ और कनिष्ठ लिपिक के दो हज़ार पद। इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया बहुत ही जल्द शुरू हो जाएगी, ये बात आज कही गई थी न्यूज़पेपर में। और हम आप सभी को बता दें, देखो काफ़ी सारे बच्चे अब जो मन में ख्याल होंगे क्या पीईटी का एग्ज़ाम पहले होगा इसके बाद में लेखपाल की वैकेंसी आएगी, तो हम आपको बता दें हर साल पीईटी आता है, लेकिन अभी नहीं आया है, आने वाला ही आप समझ लीजिए। वैसे इन दिनों में एग्ज़ाम आ जाता था, लेकिन इस बार अभी पेट के फॉर्म नहीं आए हुए हैं। तो हमारा मानना ये है कि जब तक पेट के फॉर्म आएंगे पहले, क्योंकि कई ऐसे बच्चे होंगे जो जिनकी एज अब हुई होगी और जिन्होंने अभी पेट का एग्ज़ाम नहीं दिया होगा, ऐसे बच्चे होंगे जैसे एक डेढ़ साल हो गया है तो नए बच्चे भी आ गए होंगे, और अगर वैकेंसी पहले आ जाएगी तो उन बच्चों का नहीं पढ़ पाएगा जिन्होंने अभी पेट का एग्जाम नहीं दिया है। तो इसलिए पहले यूपी पीईटी आएगा। तो आपको ये बिल्कुल भ्रम निकाल देना है दिमाग में, जो लोग ये सोच रहे हों कि हमारे तो पेट में पहले नंबर कम थे और हमारा तो फॉर्म पढ़ नहीं पाएगा, जैसे पिछली वाली जो भर्ती हुई लेखपाल की उसमें फॉर्म कई बच्चों के नहीं पढ़ पाए या पढ़ गए थे, पच्चीस रुपये फीस लगी थी लेकिन शॉर्ट लिस्ट नहीं हो पाए थे। तो इसलिए पहले पेट ही होगा, आप ऐसे समझ लीजिए। इसके साथ साथ हम आपको एक चीज़ और बता दें, राजस्व विभाग में जो वर्तमान में राजस्व विभाग के अधिकारी हैं वो उनचास हज़ार सतहत्तर हैं, स्वीकृत हैं, जिसमें से सैंतीस हज़ार सात सौ अट्ठानवे पद भरे हैं, ग्यारह हज़ार दो सौ उन्यासी पद जो है वो खाली हैं, यानी कि अभी टोटल ग्यारह हज़ार दो सौ उन्यासी पद खाली हैं जिनको भरने का आदेश दे दिया गया है। टोटल पद जो है वो उनचास हज़ार सतहत्तर हैं, होने के भरे कितने हैं सैंतीस हज़ार सात सौ अट्ठानवे हैं, बकाया कितने हैं ग्यारह हज़ार दो सौ उन्यासी है। यानी इस पर जो वैकेंसी है वो बहुत जल्द आपके सामने आपको देखने को मिलेगी, है ना। स्टेनो वालों को भी मिलेगी, लेखपाल की जो भर्ती है वो आप सभी को देखने को इसी साल से लेकर के अगले साल तक आपको मिल जाएगी। तो ये बहुत ही आपके लिए अच्छी खबर है। काफ़ी सारे बच्चे ये सोच रहे होंगे। एक चीज़ और बता दें, लेखपाल का सिलेबस क्या रहता है, काफ़ी सारे बच्चों के दिमाग में ये ख्याल होगा जो इसका पाठ्यक्रम होता है वो कितना क्या रहता है। तो हम आपको ये बता दें, एक तो आपका हिंदी आता है, ठीक है, सामान्य ज्ञान आता है, सामान्य ज्ञान, गणित आता है और ग्रामीण विकास आता है। क्या आता है? ग्रामीण विकास आता है। तो आपका लेखपाल का जो सिलेबस है, जिसमें आपकी हिंदी रहती है, सामान्य ज्ञान रहता है, गणित रहती है और इसके साथ साथ आपका क्या ग्रामीण विकास रहता है, जिसमें आपको क्या पढ़ाया जाता है, ग्रामीण विकास जो आपका रहता है वो जीके ही आप समझ लीजिए, जीके से ही जुड़ी सारी जानकारी उसमें होती है। और उसके साथ साथ आपको जैसे जो खेत की नपाई के जो पैमाने वगैरह ये सारे होते हैं, इन सारी चीज़ों को भी पढ़ना पड़ता है ना, जो पैमाने होते हैं। तो ये जो भर्ती है आप लोगों के लिए, ये सारी भर्तियां इसी साल आपको देखने को मिलेंगी। इसलिए आप ऐसे समझ लीजिए कि आपको बेहतर तैयारी करके चलना है। अगर आप बेहतर तैयारी करके चलेंगे तो फिर आपको बहुत ही आसानी रहेगी, नहीं तो आपको फिर दिक्कत होगी, क्योंकि जब जो आपका पेपर होने को आएगा फिर आपको दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, तो हम आपको क्या बता रहे थे, सिलेबस आपके सामने लिखा हुआ है और सिलेबस में ये जो क्वेश्चन रहते हैं 25-25 रहते हैं, यानी टोटल 100 क्वेश्चन का पेपर होता है, 25-25 क्वेश्चन होते हैं। टोटल क्वेश्चन होते कितने हैं? टोटल होते हैं 100 क्वेश्चन। ठीक है, 100 क्वेश्चन आपको मिलते हैं और ये आपका पूरा सिलेबस रहता है। यही सिलेबस आपको पढ़ना है, जिसमें तीन चीज़ें आप लोग यूपीपी में भी पढ़े हुए हैं, सिर्फ पढ़े क्या नहीं है। 25 नंबर का जो ग्रामीण विकास रहता है, इसमें जितनी भी योजनाएं होती हैं, कृषि से संबंधित जितनी भी जानकारियां होती हैं, ये सारी चीज़ें आपको इसमें देखने को मिलती हैं, जो ये आपका ग्रामीण विकास रहता है। बाद बाकी तीन चीज़ें जो सामान्य ज्ञान है, इसमें आपको इतिहास भी मिलेगा, भूगोल भी मिलेगा, है ना, इतिहास मिलेगा, भूगोल मिलेगा, संविधान मिलेगा, आपको मतलब पूरा जीके पढ़ना पड़ेगा इसके लिए। अर्थव्यवस्था मिलेगी, ठीक है, अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी, है ना, पॉलिटी आपका ये संविधान हो ही जाएगा, सारी चीज़ें, करंट अफेयर्स मिलेगा, है ना, सब कुछ पूरा जीके ए टू जेड आपको पढ़ना पड़ता है। और हिंदी का तो सिलेबस आपको पता ही है। गणित में इसमें क्या रहता है, जो टेंथ का गणित है उससे भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, बाद बाकी अर्थमेटिक्स के भी क्वेश्चन होते हैं, टेंथ की जो गणित है वो वाला लेवल। तो आपको इस प्रकार से तैयारी करना है कि ये पूरा सिलेबस जो है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको ग्रामीण विकास और टेंथ का जो आपका सांख्यिकी वाला पोर्शन है, इसके बाद में माध्यिका वाला जो पोर्शन है, बहुलक वाला, माध्यिका निकालना, बहुलक निकालना, ये वाला दो तीन ऐसे चैप्टर हैं जिनको पढ़ना पड़ेगा। बाद बाकी आप लोग जो यूपीपी में पढ़े हो सेम वही। और ग्रामीण विकास के लिए जो हमने आपको बता दिया, इसकी बुक आती है, आप इसको अलग से पढ़ सकते हो। इसमें आधा जीके रहता है, योजनाएं वगैरह, कृषि से संबंधित पुरस्कार वगैरह, है ना, ये सारी चीज़ें। बाद बाकी जितने भी आपके कृषि से संबंधित विधियां हैं वो कृषि से संबंधित ही सारी चीज़ें होती हैं, नाप जोख से जुड़ी हुई, ये सारी चीज़ें, ये पूरा सिलेबस होता है। तो आपको उसी के अकॉर्डिंग आपको अपना पढ़ाई करना है, ठीक है। तो ये जो है आप लोग इसको देख लीजिए और अपना तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।